खारगे जी इसको तोड़ा उल्टा करें इसको घुबा देंगे रहा इनको घुबा दीजिए खारगे जी कमल हसन जी वेनु गोपाई जी शक्ति सिंग गोहिल जी अनिल जी स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के सीनियर नेता हमारे प्यारे कारे करता भाईयों और बहनों प्रेस के हमारे मित्रों आप सब का यहां बहुत बहुत स्वागत नमस्कार आपने इतना समर्थन इस यात्रा को दिया इतनी मलत की इतनी शक्ति आपने हमें दी इसके लिए मैं सबसे धन्यवाद करना चाहता हूँ इस यात्रा का लक्ष बारत को जोडने का है जब हमने ये शुरू किया कन्या कुमारी में यात्रा शुरू की तो मैं सोच रहा था कि नफरत को मिटाने की जरूरत है और मेरे दिमाग में था कि इस देश में सब जगे नफरत फैली हुई है मगर जब मैंने चलना शुरू किया तो सच्चाई बिलकुल अलग थी मैंने मीडिया के बारे में कहा शुरू आट में कहा कि हमारे दोस्त हैं दोस्त हैं मगर हमारी बाद टीविए पर कभी नहीं दिखाते हैं और वो तो तब भी ठीक है वो ठीक है हमारी बात नहीं उठाएं तो ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है मगर ये एक और काम करते हैं इनकी गलती नहीं है देखिए ये जो यहां कड़े हैं इनसे गुस्ता मत होई है इनकी गलती नहीं है यह जहां जानते लगान लगी हूई है, पीछे से लगान लगी हूई है, मगर इनके चो चैनल है, यह भी नफरत फैलने का काम करते हैं, चौपिस घंटा चौपिस घंटा हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम यह सचाई नहीं है भाईयों बैनों मैं चलाओ कन्या कुमारी से यहां तक यह सचाई नहीं है ये मीडिया में चलाया जाता है फेलाया जाता है ये देश एक है इन सडकों पे लाकों लोगों से मिला हूँ सारे के सारे एक दूसरे से महबत करते हैं प्यार करते हैं गले लगते हैं तो सवाल उठता है क्योंकि ये नहीं कर रहे हैं इनके पीछे जो शक्ती है इनके पीछे जो शक्ति है वो कर रही है तो सवाल उसका है ये क्यूं हो रहा है जब सच्चा ही ये है कि देश का आम नागरिक चाहिए हिंदू हो मुस्लिम हो सीख हो इसाई हो किसी भी जात का हो वो एक दूसरे से प्यार करता है मौबत करता है एक दूसरे की इज़त करता है नब प्रश्टिशद लोग इस देश के एक दूसरे से प्यार करते हैं मौबत करते हैं इज़त करते हैं देखिए मेरे सामने ये देखिए घूम के देखिए ये जैन मंदिर है गुर्दवारा है म मस्जिद है हि키 हिंदूस्तान. यह सचाई है हिंदूस्तान की और यह नए बात नहीं ही हजारों साल से इस देश की सचाई है. प्यार से यह देश मिल कर एक साथ रहा है. तो सवाल उठता है यह जो मीडिया के लोग है यह नहीं जो इनके पीछे हैं. यह नफरत क्यों पहलाना चाहते हैं आपने कभी पूछा अपने आपसे कि मीडिया 24 घंटा कभी कभी मुहपत की बात नहीं करेंगे कभी आपने देखी है कभी टीवी पर देखा कि देखो एक हिंदुस्तानी दूसरे हिंदुस्तानी से गले लग गया कभी देखा नई कभी नहीं देखेगा सही बात है ना सही बात कभी नहीं देखेगा इसका कारण है भाई और बेहनों कि मैं आपसे पूछना चाहता हूँ आप में से किसी रिखी जेब काता गया है आपका जेब काटा गया है आपका जेब काटा गया, तो जब जेब काटा जाता है, आपका काटा गया ना, तो जब कोई आपका जेब काटता है, तो वो क्या करता है, सबसे पहले उसे क्या करना पड़ता है, नहीं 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 ब्लेड तो बाद में आता है मगर पहले क्या करता है पहले वो आपके ध्यान को इधर करता है आपके ध्यान को लेकर उधर ले जाता है भाईयों और बहनों ये जो करा जा रहा है आपके ध्यान को हटाने के लिए किया जा रहा है और ये 24 गंटा करते हैं और फिर आपकी जेब काटी जाती है बढ़िया बढ़िया क्योंकि सच्चा ही है 24 गंटा हिंदू-मुसलिम, हिंदू-मुसलिम, हिंदू-मुसलिम और फिर जो भी आपका पैसा है किसानों का, मज़दूरों का आपके एरपॉर्ट आपके पौर्ट, आपकी सड़के सिदा किसके जेब में? इनके मालिक के जेब में इनको कौन चलते हैं? नाम बताओ देखो सब जानते हैं पुरा हिंदुस्तान जानता है भाई और बहनो ये नरेंद्र मोदी जी की सरकार नहीं है ये अंबानी ये दानी की सरकार है ये सच्चाई है और ये पूरा पूरा लक्ष इनका आपके ध्यान को इदर से उदर, उदर से इदर करने का है मैं 2800 किलोमेटर चला हूँ 2800 मुझे कही नफरन नहीं दिखी कही इंसा नहीं दिखी कही मारपीट नहीं दिखी मगर जब मैं इनका टेलिविजन कोलता हूँ 24 गंटे मुझे मारपीट, हिंसा, नफरत दिखाई देती है क्यूँ? क्यूकि ये आपका ध्यान इदर से उदर ले जाना चाहते है जो सच्चे मुद्धे हैं उस पे आपका ध्यान गलती से ना चला जाए जैसे जब कोई आपकी जेब काटता है वो चाहता है कि आपका ध्यान आपके जेब पे गलती से भी ना चला जाए ये हो रहा है इस देश में तो आपका ध्यान कहा जाना चाहिए मैं आपको पताता हूँ सबसे पहले आपका ध्यान जो हिंदुस्तान के युवाँ है उनकी ओर जाना चाहिए आप किसी भी युवाँ से पूछ लीजिये वो आपको बताएगा मैंने एंजिनियरिंग की मैं डॉक्टर बनने के लिए पढ़ा मैंने आई एस के लिए तियारी की मैं जज बनने की कोशिश कर रहा था पूछो क्या किया पढ़ाई की कितने साल की स्कूल कॉलिज यूनिवर्सिटी सब पढ़ लिए और फिर क्या हुआ क्यूं आई मैं आपको बताता हूँ और जो हमारे छोटे भी अपारी है जो स्मॉल और मीडियम बिजनिस चलाते है आप अच्छी तरह सुनिए क्यूंकि आप इस देश के भविश्य हो अगर इस देश को कोई रोजगार दे सकता है तो इस देश का किसान और ये जो छोटे भी अपारी है और स्मॉल और मीडियम बिजनिसे चलाते हैं ये लोग है क्यूं क्यूंकि ये लाखों है ये लाखों में है और कोई सो लोगों को रोजगार देता है कोई पाच्सो को देता है कोई हजार को देता है कोई 25 को देता है कोई 35 को देता है और ये लोग देश को रोजगार देते हैं अब इनकी बात करते हैं ये 24 घंटे लगे रहते हैं बैंक के दरवाजे इनके ले बंद होते हैं हिंदुस्तान के दो तीन अरब पतियों को 1 लाग करोड दो लाग करोड तीन लाग करोड ऐसे दिया जाता है ये बैंक के सामने जाते हैं इनको धकेल के निकाल दिया जाता है राइट अब क्या ठीक है बैंक का पैसा नहीं दिये तब भी मानली बात तब भी मानली बात मगर फिर क्या किया फिर प्रधान मंत्री ने नोट बंदी की और प्रधान मंत्री ने गलत GST लागू की भाईों और बैनों ये पॉलिसी नहीं है ये हत्यार है छोटे भी अपारियों को small और medium बिज्निस वालों को और किसानों को मारने के हत्यार है ये तो देश के जो युवा है उनको रोजगार नहीं मिल सकता सवाल नहीं उठता क्योंकि जो रोजगार देने वाले हैं उनकी रीज़ के हड़ी आपने तोड़ दी किसके लिए तोड़ी किसके लिए तोड़ी इनके जो मालिक है उनके लिए तोड़ी गेम को समझो अब देखिए अब आगे चलते हैं युवाउ की बात की स्मॉलर मीडियों बिस्निस वालों की बात की दुकंदारों की बात की अब सडकों पे मुझे हजारों किसान मिले हैं एक सेकंड में पहचान लेता हूँ जैसे ही हाथ मिलाता हूँ समझ आ जाता है ये मज़़ूर है या ये किसान है हाथ से पता लग जाता है छिले हुए हाथ होते हैं अच्छा एक और सवाल है जो मैं सोच रहा हूँ प्रेस वाले ने मुझे पूछा प्रेस वाले ने मुझे पूछा क्या आपको ठंड रही लगती और मैंने सोचा ये मुझसे पूछ रहे है ये हिंदुस्तान के किसान से क्यों नहीं पूछते ये हिंदुस्तान के मज़ूर से क्यों नहीं पूछते ये हिंदुस्तान के गरीब बच्चों से क्यों नहीं पूछते फिर कहते देखो अठाइस सो किलोमेटर चल लिए कोई बड़ी बात नहीं है पूरा हिंदुस्तान चलता है जिन्दगी भर चलता है किसान चलता है मज़ूर चलता है फैक्टरी में जो काम करते हैं वो चलते है तो हमने ये कोई बड़ी बड़ा काम नहीं किया भाईयों और मैंने पूरा हिंदुस्तान करता है रोज करता है हम अट्थाइस्टो किलोमेटर चलते हैं किसान शाहिद जिंदगी में दस हदार, पंदरा हजार, बीस हदार चल लेता है तो मैं चाहता हूँ कि ध्यान सही चगे जाए अब बीजेपी ने धर्म की बात उठाईए हिंदु धर्म की बात करते हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ हिंदु धर्म में कहां लिखा है कि गरीबों को कमजोर लोगों को कुछलना चाहिए कहां लिखा है कहां लिखा है कि कमजोर लोग को मारना चाहिए कहां लिखा है मुझे बताओ मैंने तो कही नहीं पढ़ा मैंने गीता पढ़ी है उपनिशत पढ़े है कही नहीं पढ़ा मैंने आपने पढ़ा कही गले लगाने की बात होती है अच्छा ठीक है देखिए अब ये लोग देश में डर फैला रहे हैं नफ़त नहीं दिखी बगर डर दिखा किस के दिल में डर किसान के दिल में युवाओ के दिल में छोटे दुकानदारों के दिल में स्मॉल और मीडियम बिजनिस जो चलाते हैं उनके दिल में माताओ बेहनों के दिल में मुझसे कहती है राउली बीजेपी की सरकार में हम तो सडक पर शाहिम को सडक पर नहीं निकल सकते तो डर फैला दिया है सई? सई? अच्छा आपने शिवजी की फोटो देखी है उसमें उनका हाथ ऐसे देखा आपने? इसको क्या कहते है? इसको क्या कहते है? इसको अभे मुद्रा कहते है इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है डरो मत तो शिवजी कहते हैं डरो मत हिंदू धर्म कहता है डरो मत और ये लोग 24 गंटा इस देश में डर फैलाने की कोशिश करते हैं अच्छा एक और मज़े की बात बताता हूँ आपको मैं सोच रहा था आपने ये यात्रा देखी होगी इसमें आपको हिंसा दिखी नहीं नहीं दिखी किसी ने किसी को मारा किसी ने गाली दी नहीं आपने इसमें नफरत देखी बिल्कुल नहीं इसमें किसी ने ये पूचा भाईया तुम्हारा धर्म क्या है किसी ने का भाई तुम हिंदू हो मुसल्मान हो सिक हो इसाई हो क्या हो किसी ने ये पूचा तुस्त्री हो या पुरुष हो किसे नहीं है पूछा तुम्हारी क्या जाहत है बिल्कुल नहीं कपड़े भी नहीं पूछे कपड़े भी नहीं पूछे अच्छा इसमें आपने देखा होगा पता नहीं आपने देखा या नहीं इसमें कुट्टे भी आए कुट्टे भी आए इसमें कुट्टे आए और आपने अगर आप टीवी देख रहे होते हैं आपने की देखे होगी कुट्टे को किसी ने नहीं मारा किसी ने नहीं मारा इसमें गाई भी आई बहस भी आए सुर भी आए मैंने देखा वो तो सब जानवर आए सब लोग आए और यहाँ पे कोई नफरत नहीं थी जैसा हमारा हिंदुस्तान है वैसे यह यात्रा है कोई नफरत नहीं, कोई हिंसा नहीं कोई गलत सवाल नहीं कभी कभी कोई गिर जाता जैसे हमारे हरियाना के PCC गिरे, धड़ाम से गिरे केरला के सब नेटा गिर गए एक सेकंड में लोग उनको उठा लेते थे एक सेकंड में टाइम नहीं लगता था यह है हिंदुस्तान नहीं देखिए मैं आपको एक बाद बताता हूँ सच्चाई समझनी होगी सच्चाई यह है कि जैसे इन पर लगाम लगी हुई है वैसे इंदुस्तान के प्रधान मंत्री पे भी लगाम लगी हुई है उनकी गलती नहीं है वो समाल नहीं पा रहे हैं कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं उनको कंट्रोल कर दिया है नहीं मैं सच बोल रहा हूँ मैं सच बोल रहा हूँ क्योंकि आप देखिए एरपोर्ट भी उनके पोर्ट भी उनके एग्रिकल्चर के स्टॉरीज डिपो भी उनके और क्या उनका हाँ लाल किला भी उनका सारे के सारे पुब्लिक सेक्टर की कंपनियां उनकी और क्या उनका रेलवेज उनकी अभी भाईयों बहनों ताज महल भी चला जाएगा तो सब कुछ उनका तो ये देश की सचाई है हाईवे भी उनके सेलफोन भी उनके मगर सचाई हमारी आप देखिए मैं आपको बताता हूँ आपको मैं बताता हूँ अपनी कहानी बताता हूँ जब मैं राजनेती में आया 2004 में आया हमारी सरकार थी चुनाव जीते थे और ये प्रेस वाले 24 गंटा मेरी प्रिशंसा करते थे 24 गंटा 24 गंटा राहूल गांदी, राहूल गांदी, राहूल गांदी फिर मैंने क्या किया मैं चला गए भटा परसॉल नहीं सुनो आपको समझना है ये है क्या मैं भटा परसॉल गया और मैंने किसानों का जो जमीन का मामला है उसको छेड़ दिया और भाई और बेहनों जैसे ही मैंने किसानों का जमीन का मामला छेड़ा वैसे ही ये मेरे पीछे पढ़ गए उसके बाद जमीन अधिकरन बिल बट्टा परसोल के बाद जमीन अधिकरन बिल लाया कॉंग्रेस की सरकार लाई उसके बाद तो पूरा फूल टाइम 24 गंटा मेरे पीछे पड़ गए प्रधान मंत्री जी ने बीजे पी ने मैं आपको सच्चाई के बारे में बताना चाह रहा हूँ प्रधान मंत्री ने बीजे पी ने हजारों करोड रुपए लगा दिये मेरी शवी को खराब करने में हजारों करोड रुपए और आपने देखा होगा मैंने एक सब नहीं बोला बिल्कुल चुप बिल्कुल चुप मैंने एक सब नहीं बोला मैंने यह नहीं बोला भईया यह गल्ट बोल रहे हैं यह ठीक नहीं है ना मैं बिल्कुल चुप चुप क्योंकि मैंने कहा चलो देखता हूं कितना दम है और लगाया पूरी की पूरी मीडिया लग गई वाटसेप पे लगाया फेस्बुक पे लगाया सब जगे 24 घंटा राहूल गांदी के बारे में कुछ नहीं बोला मैंने पूरे देश में फेला दिया और फिर एक महिने मैंने आपको सचाई दिखा दी और पूरा पूरा खतम देखो सचाई कैसे काम करती है सचाई को छुपाया नहीं जा सकता है कहीना कहीं से सचाई बहार आ जाती है और यह यात्रा हिंदुस्तान को जोडने की है क्यों कि इस नफरत से इस गर से हमारे प्यारे देश को नुक्सान हो रहा है यह सचाई है और इसलिए हमने यह यात्रा कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर तक शुरू की है और यह जो हमारा तिरंगा है इसको हम स्रीनगर में जाके वहां पे लेराएंगे और आप में से हजारों लोग हमारे साथ चलोगे हजारों लोग चलोगे तो भाई और बहनों देखिए सच्चा मुकाबला दुन्या में सच्चा मुकाबला चाइना और हिंदुस्तान के बीच में है ठीक है चाइना ने 2000 स्क्वेर किलोमेटर हमारी जमीन ले ली है प्रधान मंत्री जी कहते हैं कि हमारे बॉर्डर के अंदर कोई नहीं आया तो भाईया प्रधान मंत्री जी अगर कोई नहीं आया तो हमारी सेना उनकी सेना के ताथ 21 बार क्यों बात कर रही है और हमारे जो सेना के लोग हैं, हमारे डिफेंस पॉर्सेस के लोग हैं, वो क्यों कह रहे हैं कि चाइना ने हमारी जमीन ले ली है मगर, देखिए competition आर्थिक है मुकाबला आर्थिक है यह आपके जो cell phone है यह आपके जो shirt है, जूते है इसके पीछे आप देखिए, प्रेस वालों के जो कैमरा हैं इसके पीछे देखिए उसके पीछे आपको लिखा देखेगा, main in China हमें shirt के पीछे, cell phone के पीछे, जूतों के नीचे made in India लिखना है और एक ऐसा दिन आना चाहिए जब चाहिए जब चाहिए में कोई युवा नई जूते खरीदे उसके नीचे देखे made in new Delhi इंडिया ये हिंदुस्तान चाहिए इसी से हमारे युवाव रोजगार मिलेगा तो ये ये करना ही पड़ेगा, choice नहीं है और ये हम करके दिखा देंगे, ये देश कर सकता है करके दिखा सकता है आप, आप सबने इतना प्यार दिया आपने इतना प्यार दिया मैंने भाशन में राजिस्तान में कहा था आपके नफरत के बाजार में हम महबत की दुकान खोलेंगे आपने लाखों दुकाने खोल दी है आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्का जैहिद